स्वागत है बच्चों आपका आपके विज्ञान की क्लास में और आज हम लोग कर रहे हैं विज्ञान भारती एक यानी क्लास सिक्स की अभ्यास कार्य पुस्तिका और इसके अंतर्गत बच्चों हम करेंगे आज लेसन सिक्स, जीव जगत। इस लेसन को आज हम लोग यहाँ पे करेंगे इकाई छः, इकाई पाँच तक हम लोग अच्छे से कर चुके हैं। बच्चों आपने उसको रिवाइज भी किया होगा, पढ़ा भी होगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं जीव जगत। तो सबसे पहले हम लोग करते हैं निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प छाटिए। पहला है रात्रिचर जंतु हैं, चमगादड़, गाय, बकरी, खरगोश। हम जानते हैं बच्चों गाय, खरगोश, बकरी सब दिन में ही दिन है और ये चमगादड़ है वो रात्रिचर है, तो चमगादड़ ही इसमें सही विकल्प होगा। छुई मुई यानी कि लाजवंती की पत्तियां किस प्रकार के उद्दीपन के प्रति संवेदनशील होती हैं? तो प्रकाश, ध्वनि, स्पर्श, ताप। तो बच्चों हम जानते हैं, आपने भी कई बार छुई मुई की पत्तियों को छुआ होगा, आपके छूते ही वो मुरझा जाती हैं, यानी कि शर्मा जाती हैं, इसीलिए उन्हें छुई मुई कहा जाता है। स्पर्श करने से वो पत्तियां छुई मुई की जो हैं वो उस उद्दीपन को के प्रति संवेदनशील होती हैं। मेढक त्वचा द्वारा श्वसन करता है, स्थल पर, पेड़ पर रहने पर, जल में और या उपरोक्त सभी स्थानों पर। तो बच्चों मेढक त्वचा द्वारा श्वसन करता है केवल जल में। निम्नलिखित में से किस प्रकार के पौधे की लंबाई सबसे कम होती है? शाक, वृक्ष, झाड़ी, पहला या तीसरा दोनों। तो क्या है, शाक वृक्ष तीन प्रकार के होते हैं बच्चों। शाक जो पेड़ पौधे होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, शाक, झाड़ी और वृक्ष, और जिसमें शाक होते हैं उन्हीं की लंबाई सबसे कम होती है। पौधों में सामान्यतः श्वसन क्रिया होती है। पौधों में जो श्वसन क्रिया होती है वो जड़ द्वारा, तने द्वारा, फूल द्वारा या पर्णरंध्र द्वारा। तो पर्णरंध्र यानी स्टोमेटा के द्वारा पौधों में सामान्यतः श्वसन क्रिया होती है। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पौधे के जमीन के ऊपरी भाग तथा जमीन के अंदर के भाग को कहते हैं। तो पौधों के जमीन का ऊपरी भाग प्ररोह तंत्र कहलाता है और जमीन के अंदर के भाग हम लोग कहते हैं जड़ तंत्र। स्वपोषी पौधे अपना भोजन की उपस्थिति में बनाते हैं। तो स्वपोषी पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं। कत्था, गोंद, हींग पौधे के पदार्थ है कौन से? उत्सर्जी, जो पौधों के लिए उपयोगी नहीं लेकिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो कत्था, गोंद व हींग जो है वो उत्सर्जी पदार्थ हैं। सभी जंतु तथा पौधे श्वसन की क्रिया में बाहर निकालते हैं। तो बच्चों हम लोग सांस लेते हैं या पौधे लेते हैं तो श्वसन की क्रिया में वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही बाहर निकालते हैं। गाजर की जड़ें आकार की होती हैं, किस आकार की होती है? शंकु के आकार की होती है। निम्नलिखित में सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाइए। पहला, सभी जीवों में पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, संवेदनशीलता जैसी जैविक क्रियाएं होती हैं, बिल्कुल सही। पौधे भी यानी जितने भी सजीव होते हैं वो सारे जीव जो होते हैं वो सब ये क्रियाएं करते हैं। बच्चे देने वाले जंतुओं को जरायुज कहते हैं, सही।
अमीबा बहुकोशिकीय जंतु है, ये बच्चों गलत है क्योंकि अमीबा तो एक कोशिकीय जंतु है। शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका है, बिल्कुल सही। पेड़ पौधों में वृद्धि एक निश्चित आयु तक होती है, तो बच्चों ये गलत है। पेड़ पौधों में वृद्धि एक निश्चित आयु नहीं, उनके जीवन पर्यंत उनकी वृद्धि होती है। तो अगला देखिए, स्तंभ का और स्तंभ खा को क्या करना है, सुमेलित करना है। मनुष्य मनुष्य सर्वाहारी है। रंध्र रंध्र वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में सहायक होते हैं। उभयचर मेढक है क्योंकि वो जल और थल दोनों में रहता है। पुष्प कैसा होता है, पुष्प में पुंकेसर पाए जाते हैं। केला केला द्विवर्षीय पौधा है। निम्नलिखित में जो बेमोल बेमेल है उन्हें छांटकर लिखना है। सरसों, सूरजमुखी, लौकी, कवक, तो कवक जो है वो यहाँ पर अलग है। कछुआ, पक्षी, मगरमच्छ, मेढक, तो इसमें क्या चीज़ अलग है? देखिए मगरमच्छ, मेढक, कछुआ ये सभी एक एक हैं और पक्षी क्या है इसमें बिल्कुल अलग है <clears throat> तो पक्षी यहाँ पर अलग हो जाएगा। शेर, बकरी, हिरन, गाय, तो यहाँ पर क्या है, शेर अलग हो जाएगा क्योंकि बकरी, हिरन, गाय ये सब जो है शाकाहारी हैं। गाजर, मूली, आलू, शलजम, तो इसमें आलू अलग हो जाएगा क्योंकि वो तना है। अमीबा, पैरामीशियम, घोंगा, युगलीना, घोंगा इसमें अलग है तो इसे लिख दिया जाएगा। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखने हैं, आपको एक शब्द इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला है, सूक्ष्म जीवों की किसकी सहायता से देखते हैं? तो सूक्ष्म जीवों को सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा जाता है। शरीर का निर्माण करने वाली छोटी छोटी संरचना को क्या कहते हैं? उस छोटी संरचना को कोशिका कहते हैं। उन जीवों को जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती उसे कहते हैं क्या? अकशेरुकी जंतु। जिन जीवों में रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती यानी मेरुदंड नहीं होती वो अकशेरुकी जंतु कहलाते हैं। आकार के आधार पर गुलाब, करौंदा, गुड़हल को क्या कहते हैं? गुलाब, करौंदा, गुड़हल क्या होती है? ये सब झाड़ी हैं। अपशिष्ट पदार्थों के शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को कहते हैं उत्सर्जन। यहाँ देखिए बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। शाक, झाड़ी तथा वृक्ष की विशेषताओं की तुलना कीजिए। तो हम लोग यहाँ पर कॉलम खींच लेंगे, एक तरफ लिख लेंगे शाक, झाड़ी, वृक्ष, ऊपर लिखेंगे उनके गुणों के यानी ऊंचाई उनकी कितनी होती है, तना उनका क्या होता है, फिर उसका एग्जाम्पल क्या है। तो सबसे पहले चलते हैं शाक में। शाक में जो ऊंचाई होती है वो एक मीटर से कम होती है और जिनका तना होता है वो कोमल होता है, पतला होता है, जैसे कि मक्का, मटर, पालक इत्यादि। दूसरे नंबर पर आता है झाड़ी। झाड़ी एक मीटर से तीन मीटर के बीच में इनकी लंबाई होती है। ये कठोर होते हैं, जैसे कि गुड़ा, गुलाब है, गुड़हल है इत्यादि। वृक्ष वृक्ष तीन मीटर से ऊपर होते हैं, अधिक होते हैं, मोटा होता है इनका तना, काष्ठी होता है, जैसे कि नीम है, आम है, जामुन है, ये सारे क्या हैं, ये सारे वृक्ष होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पत्तियों तथा पौधों के अन्य भागों तक जल तथा खनिज लवण किस प्रकार पहुंचते हैं? तो पौधों के तने में पतली पतली नलियां जिसमें जाइलम व फ्लोएम से बनी होती हैं, वो नलियां होती हैं। इन्हीं के द्वारा पत्तियों तथा पौधों के अन्य भागों तक जल तथा खनिज लवण पहुंचते हैं।
अपने आपने मनी प्लांट और लौकी के पौधों को अवश्य देखा होगा। ये पौधे झाड़ी तथा वृक्ष के किस प्रकार से अलग है, इस तरह के पौधों को क्या कहते हैं? मनी प्लांट तथा लौकी के तने इतने कमज़ोर होते हैं कि ये अपने आप खड़े नहीं रह सकते और ज़मीन या सहारे पर ही आगे बढ़ते हैं। इन्हें विसर्पिता भी कहते हैं। अपने आप से ये पौधे नहीं खड़े हो पाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हम पौधे के उन भाग को खाते हैं जिसमें भोजन का संग्रह होता है। जड़ तथा तना, जड़ तथा तना के ऐसे चार उदाहरण लिखिए जिनका प्रयोग हम खाने के लिए करते हैं। तो सबसे पहले जड़ का देख लेते हैं। गाजर, मूली, सलजम, शकरकंद, इन सब की जड़ों को हम खाते हैं। तना के देख लेते हैं, आलू, अदरक, अरबी, गन्ना, इन सब का हम प्रयोग करते हैं। आरोहण के लिए रूपांतरण वाले पौधों के नाम लिखिए, यानी कि आरोहण के लिए रूपांतरण के लिए पौधे के नाम क्या है? अंगूर, कद्दू, मटर, ये पौधे आरोहण के लिए रूपांतरण वाले पौधों के नाम से जाने जाते हैं। आगे देखिए, इस क्वेश्चन को बहुत ही आसान है, आपको लग रहा होगा कि बहुत बड़ा सा है, नहीं। निम्नलिखित जंतुओं को उनके लक्षणों के आधार पर पहचान कर अलग लिखना है। छिपकली, कबूतर, गाय, बिल्ली, केचुआ, तिलचट्टा, अमीबा, मुर्गी। अब गुण क्या है? जैसे कि एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय है, कशेरुकी है या अकशेरुकी है, अंडयुज है या जरायुज है, जलीय है, स्थलीय है, उभयचर है, वायवीय है, क्या है? यानी कि आपको इनके जो गुणों को बताना है कि ये किस प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, इनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, नहीं पाई जाती, पाई जाती तो कशेरुकी, नहीं पाई जाती तो अकशेरुकी, ये अंडे देने वाले हैं या बच्चे देने वाले हैं, या फिर इनका वास स्थान कहाँ पर है। तो सबसे पहले छिपकली। छिपकली आप बच्चों जानते हैं कि बहुकोशिक होती है और कशेरुकी है, इसमें हड्डियाँ पाई, रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। अंडयुज, ये यहाँ पर क्या है छिपकली? अंडयुज यानी अंडे देने वाली है और रहती कहाँ पर है? स्थलीय। कबूतर बहुकोशिक है, कशेरुकी है, अंडयुज है, वायवीय है। तीसरा गाय, गाय भी बहुकोशिकी है, कोशिक है, कशेरुकी अभी इसमें मेरुदंड पाई जाती है, जरायुज ये बच्चे देने वाली है और यह स्थलीय होती है। बिल्ली बहुकोशिकी, कशेरुकी, जरायुज, स्थलीय भी बच्चे देती है, इसलिए इसे जरायु कहा जाता है। केचुआ बहुकोशिक है, अकोशिकी अकशेरुकी है, अंडयुज और स्थलीय है। तिलचट्टा बहुकोशिक है, लेकिन इसमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, यानी कि मेरुदंड नहीं पाई जाती, इसीलिए अकशेरुकी होता है, अंडयुज होता है और स्थलीय होता है। अमीबा आप जानते हैं कोशिकी होता है, अकशेरुकी ये ना जरायुज होता है ना अंडयुज होता है और ये जल में रहने वाला है। मुर्गी बहुकोशिक बहुकोशिकी और कशेरुकी, अंडयुज और स्थलीय, क्योंकि मुर्गी भी स्थल पर पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, नीचे दिए गए जंतुओं को उनके भोजन के आधार पर छांट कर अलग करना है। बकरी, शेर, चूहा, काकरोच, गाय, मेढक, मनुष्य, कुत्ता, बिल्ली, गिलहरी, कबूतर, गिद्ध।
ये शाकाहारी जंतु इधर लिखने हैं, मांसाहारी जंतु लिखने हैं इस खाने में और सर्वाहारी जंतु इधर लिखना है। तो बकरी हम जानते हैं बच्चों शाकाहारी जंतु होती है। शेर क्या है? मांसाहारी है। चूहा क्या है? चूहा तो भाई दोनों चीज़ें हैं, यानी कि सर्वाहारी हो गया। काकरोच क्या चीज़ है? काकरोच हमारा सर्वाहारी में आ जाएगा। गाय क्या है? वो क्या है? वो शाकाहारी है। मेढक क्या है? वो मांसाहारी है। मनुष्य सर्वाहारी होता है। कुत्ता कुत्ता भी सर्वाहारी में आएगा। बिल्ली बिल्ली भी सर्वाहारी में, गिलहरी भी सर्वाहारी में, कबूतर कबूतर शाकाहारी में आएगा और गिद्ध जो है वो मांसाहारी में आ जाएगा। तो यहाँ पर उनके भोजन के आधार पर जंतुओं को अलग अलग किया गया और बहुत ही आसान था, आपको अच्छा समझ में भी आया होगा। और आपको ये वर्कबुक करने में बड़ा मज़ा आ रहा होगा, आपको लग रहा है ये बहुत ही आसान है और वास्तव में ये आसान है, बस आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ हो तो आप इसको मिनटों में सॉल्व कर सकते हैं। आप अपने माता पिता के साथ वनस्पति उद्यान घूमने गए, वहाँ पर आपने विभिन्न प्रकार के पौधों को देखा। देखे गए पौधों के नाम के साथ उन्हें पुष्पी, अपुष्पीय, शाक, झाड़ी तथा वृक्ष में वर्गीकरण कर तालिका में लिखिए। अब देखिए जो पौधे आपने देखे वहाँ पर उनके नाम तो लिखने हैं, साथ में बताना पुष्पी या अपुष्पी, यानी पुष्प वाले हैं उनमें पुष्प पाए, फूल पाया जाता है कि नहीं या नहीं होता है, वो शाक है या झाड़ी है या वृक्ष है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गुलाब देखेंगे, क्योंकि गुलाब तो हर जगह पाया जाता है और गुलाब में पुष्प भी आते हैं और ये झाड़ी है। आम का पेड़ पुष्प आते हैं, ये वृक्ष है। नीम का पेड़ पुष्प आते हैं, वृक्ष है। गुड़हल पुष्पी है लेकिन ये वृक्ष नहीं है, झाड़ी है। मटर कैसा पुष्प है और ये क्या है, शाक है। तो इस तरीके से हमने इसको अच्छे से कर लिया। नीचे दिए गए चित्र को पहचान कर बताइए कि ये पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं। यह देखिए मूली बनी हुई है, जड़ है, तना का हम लोग आलू तना हम लोग उसका यूज़ करते हैं, यानी आलू तना होता है। गोभी क्या है, ये पुष्प है, ये प्याज है, ये तना है। अंतर लिखिए पुष्पी, अपुष्पी, कशेरुकी, अकशेरुकी में क्या अंतर है। पुष्पी तो बच्चों आप जानते हैं जिसमें पुष्प और फल पाए जाते हैं, इसके नीम है, गुलाब है। अपुष्पी जिसमें फूल ना पाए जाते हों, जैसे कवक और शैवाल। कशेरुकी यानी मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, यानी कि बिल्ली। अकशेरुकी यानी मेरुदंड रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, वो जैसे कि काकरोच। यहाँ पर देखिए डायग्राम बना हुआ है, दिए गए चित्र में विभिन्न भागों को नामांकित कीजिए। ये आपने अपने कॉपी में भी बनाया है तो बहुत अच्छे से आपको याद आ रहा होगा कि सबसे ऊपर वाले भाग को वर्तिकाग्र कहेंगे, इसके नीचे पतली डंडी को वर्तिका कहेंगे। ये सब क्या है, ये पुंकेसर हैं और ये जो चौड़ा भाग है क्या है, वो अंडाशय है। देखिए यहाँ पर कॉलम में अमीबा, पैरामीशियम, हाइड्रा, घोंगा, मछली, मेढक, कबूतर, गाय, शेर, बिल्ली, छिपकली दिया हुआ है। जंतुओं की संरचना और प्रजनन के आधार पर आप लिखिए, यानी कि एक तरफ कशेरुकी, अंडयोज, एक कोशिक, अकशेरुकी, जरायुज, बहुकोशिक, यानी अब इसमें से छांटना है कि कौन कौन से उनके गुणों के आधार पर, संरचना के आधार पर लिखना है। अब इसमें हम छांटना शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मान लिया कशेरुकी है, यानी कि जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो इसमें देखिए मेढक है, मेढक में पाया जाता है और मछली में पाया जाता है, शेर में होता है, कबूतर कबूतर में है और बिल्ली और छिपकली, ये कशेरुकी होते हैं। अब यहाँ पर आता है अंडयुज, अंडा देने वाले। तो घोंगा, मछली, मेढक, कबूतर, छिपकली, ये अंडा देने वाले हैं। फिर आता है एक कोशिक, एक कोशिकी जिनका शरीर एक कोशिका से बना हो, जैसे कि अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, इधर लिख लिया गया। अब अकशेरुकी जिनमें कि रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, जैसे कि घोंगा, अमीबा, पैरामीशियम, हाइड्रा और युगलिना। फिर जरायु यानी बच्चे देने वाले, तो देखिए गाय, शेर, बिल्ली बच्चे देते हैं, इसलिए हमने इसमें छाट कर लिख दिया। फिर बहुकोशिक जिनका शरीर बहुकोशिकाओं से बना होता है, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए हाइड्रा है, घोंगा है, मछली है, मेढक है, कबूतर भी है, गाय है, शेर है, बिल्ली, छिपकली, ये सब क्या है, ये बहुकोशिक है, यानी इनकी शरीर शरीर की जो रचनाएं हैं वो एक कोशिका से अधिक कोशिकाओं से मिलकर बनती है। अब देखिए यहाँ पर अगले, निम्नलिखित संकेतों की सहायता से वर्ग पहेली को पूरा कीजिए। अब आपको ये वर्ग पहेली करने, जैसे आप अधिकतर लेसनों में करते आ रहे हैं, सबसे पहले बाएं से दाएं, यानी कि इस तरफ से ऐसे ऐसे आपको देखना है। तो उभयचर जंतु का नाम, अब यहाँ से नंबर एक पर देखिए, ये देखिए का लिखा हुआ, आ लिखा तो छुआ भर दिया, कछुआ हो गया। फिर है बहुवर्षीय पौधे का नाम, नंबर दो पे देखिए आ लिखा है तो माँ लगा दिया, आम हो गया। कीड़े मकोड़े मछली खाने वाला, नंबर तीन पे बा गु ला ला लगा दिया। फिर एक कटीला पुष्प, यानी नंबर तीन पे, नंबर तीन आपका कहाँ, ये देखिए गुलाब, गुलाब हो गया। फिर एक कट चप्पा चार पाँच पे गया पौधों के जमीन का अंदर का भाग। अब नंबर पाँच पे देखिए, कहाँ गया, ये देखिए अड़ा लिखा जड़, जड़ हो जाएगा। फिर अपस्थानिक जड़ों वाला पौधा, नंबर छः पे मक्का, ये देखिए माँ लिखा हुआ आधा का का ये मक्का हो गया। फिर कुंभी रूप जड़ का नाम, नंबर सात पे, नंबर सात ये देखिए लिखा हुआ शल लिखा हुआ तो जाओ माँ लगा दिया, सलजम हो गया। अब इसी तरीके से हमें ऊपर से नीचे की ओर आना, यानी कि ऐसे खड़े में करना है। अपुष्पीय पौधा नंबर आठ पर देखिए, अपुष्पीय पौधा खड़े में देखना है, ये देखिए का वक कवक हो गया। फिर है शाकीय बहुवर्षीय पौधा, यानी कि दूब घास, नंबर नौ पे दूब और घास हो गया। फिर है बहुवर्षीय झाड़ी, नंबर दस पे देखिए, ये देखिए गुड़हल, गुड़हल बहुवर्षीय झाड़ी है। फिर है नंबर ग्यारह पे जलीय पौधा, नंबर ग्यारह ढूंढिए, जलीय पौधा कमल, कमल हो गया। फिर है मूसरा जड़ वाला पौधा, ये आपका आएगा बारह नंबर पर, ये देखिए बारह नंबर पर ये क्या हो गया, ये हो गया चना। तो इस तरीके से वर्ग पहली बहुत अच्छे से आपने सॉल्व कर लिए है। बच्चों इकाई छः तो आपकी पूरी हो गई, आपने अच्छे से कर लिया। और अब आज का संदेश आपके लिए ज़रूर आप उसे फॉलो करेंगे बच्चों। आशा कभी भी आपको नहीं छोड़ती, बल्कि आप ही आशा को छोड़ देते हैं। कहने का मतलब होता है कि जब हम एक उम्मीद लगा लेते हैं, एक हमारे पास एक आशा होती है कि हम कोई भी काम कर सकते हैं, यानी हम, हमारे अंदर उत्साह भी है, आशा भी है, उम्मीद भी है कि हम ऐसा नहीं हम कभी सोचते कि हम ये काम नहीं कर पाएंगे, यानी हम हमेशा सोचते हैं, हमें उम्मीद है हाँ ये चीज़ हम कर सकते हैं। और जब कभी हम नहीं वो काम कर पाते तो हम खुद सोचते अरे यार ये अब हम ऐसे ये नहीं होगा। लेकिन तो इसका मतलब क्या हुआ, हमने उम्मीद छोड़ दी, हमने आशा छोड़ दी, आशा ने आपका साथ नहीं छोड़ा है। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हम भी आशा का साथ ना छोड़ें, हमेशा उसका साथ पकड़े रहे और उसके साथ के साथ ही हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। हम कभी निराश ही नहीं होंगे, हम हमेशा आशा को पकड़े रहेंगे। आशा हमारे अंदर होगी कि हम ये काम कर सकते हैं, हम आज दस नंबर लाए हैं और हम आगे बीस ला सकते हैं अपने पेपर के हिसाब से और आगे बढ़ सकते हैं। आप बड़े बच्चों के लिए जो पढ़ाई कर चुके हैं वो कंपटीशन बीट करना चाहते हैं, हो सकता है एक बार में उन्होंने कंपटीशन ना निकाला हो तो किसी कारणवश रह गया हो, तो अगर उनको उम्मीद है नहीं इस बार नहीं निकला कोई बात नहीं, अगली बार हम ज़रूर निकालेंगे, और इस आशा के साथ वो और अच्छे से पढ़ाई करेंगे और मेहनत करेंगे, निश्चित तौर पर उस कंपटीशन को वो निकाल लेंगे। लेकिन अगर कहीं आपने आशा का साथ छोड़ दिया और निराशा का हाथ पकड़ लिया तो फिर आपके लिए मुश्किल ही नहीं, बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो बच्चों आज आप प्रण कर लीजिए कि हम आशा का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, हमेशा अपने जीवन में होप को बनाए रखेंगे। अगर हम आप होप को बनाए रखते हैं तो आप याद रखिए कि आपको कभी भी किसी भी निराशा का सामना नहीं करना पड़ेगा और ना ही असफलता का सामना करना पड़ेगा। हमेशा सफलता ही आपको मिलेगी, बशर्त है कि आप उम्मीद ना छोड़ें, आशा ना छोड़ें। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.